अगर आप किसी real estate project में पैसा लगा रहे हैं, कोई मकान खरीद रहे हैं, कोई प्लॉट खरीद रहे हैं, तो RERA का कानून आपके लिए जानना सबसे ज़रूरी है। RERA का कानून 2016 में केंद्र सरकार ने लागू कर दिया। इसका पूरा मतलब होता है real estate regulatory authority. इसके अंतर्गत ये प्रावधान किया गया है कि real estate में जो भी गतिविधियां हो रही हैं उनको केंद्र सरकार और राज्य सरकारें मिलकर रेगुलेट करें। सबसे पहले देखते हैं कि ये लागू किस पर होता है। जो 2016 में project चल रहे थे जिनका कंप्लीशन नहीं हुआ है और जिनका साइज़ 500 गज से ज़्यादा प्लॉट साइज़ है या 8 से ज़्यादा यूनिट जहां बन रहे हैं, उन पर RERA का कानून लागू हो जाता है। जैसा हमें पता है मई 2016 से यह लागू कर दिया गया। कुछ भाग इसके 2017 में लागू किए गए और बाकी राज्यों में भी ये लागू हो गया और इसके रूल्स रेगुलेशंस नोटिफाई किए गए और रे, रेगुलेटरी अथॉरिटी अपॉइंट कर दी गई, जो कि आपकी सारी शिकायतों को सुनेगी, समझेगी। इसमें देखते हैं कि सबसे ज़रूरी जो चेंज किया गया, जो सबसे महत्वपूर्ण चेंज किया गया वो क्या है। सबसे पहले तो project आपको रजिस्टर कराना पड़ेगा। कोई भी builder बिना रजिस्टर कराए कोई project बेच नहीं सकता। इसके लिए RERA अथॉरिटी ने अपनी एक website बनाई। उस website पे builder को जाकर लॉगिन आईडी क्रिएट करना होगा। अपनी कंपनी के बारे में पूरा डिटेल देगा, कंपनी का नाम देगा, कब बनाई गई, उसकी कैपिटल की जानकारी, बैलेंस शीट की जानकारी, उसके डायरेक्टर्स की जानकारी, कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी, सब कुछ वहाँ वो डालेगा और अपने project का वैल्यूएशन भी डालेगा। RERA Act की सबसे बड़ी उपलब्धि ये रही कि रजिस्ट्रेशन कराने के लिए जो कॉन्ट्रैक्टर, जो builder, जो प्रमोटर आ रहा है उसको अपनी पूरी जानकारी वहाँ देनी पड़ती, जो कि बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि इसके पहले builder कौन है, प्लॉट किसका है, कौन बना रहा है, कौन प्रमोटर है, इसके बारे में एक पर्दा रखा जाता था, एक ब्लफिंग की जाती थी। उसके कारण अगर कोई builder भाग गया या कोई झगड़ा हो गया तो builder को पकड़ना बड़ा मुश्किल होता था और ऐसे धोखेबाजी के काम पहले हुए हैं, परंतु अब ऐसा नहीं है। अब इसके साथ साथ जो मैंडेट ये किया गया है कि उस project को आप तभी बेचेंगे जब आप रजिस्टर हो गए हैं RERA में और आप 10% एडवांस लेंगे अलॉटमेंट मनी के नाम पर। उसके बाद जो टर्म्स एंड कंडीशन आपके जो फ्लैट के या जो भी property के बारे में टर्म्स एंड कंडीशंस होंगे वो भी डिफाइंड हैं और जो फॉर्मेट RERA अथॉरिटी ने प्रेस्क्राइब किया है उस फॉर्मेट का ही एग्रीमेंट आपको साइन करना होगा। अगर आप समय से, कोई builder समय से नहीं पूरा कर पा रहा है, project दे नहीं पा रहा है और झूठे वायदे किए हैं तो उसके ऊपर पेनल्टी है, उसके ऊपर interest है और इस बारे में complaint आप RERA अथॉरिटी के बारे में लग, के सामने लगा सकते हैं। इसके साथ साथ बहुत सारी जो पॉजिटिव चीज़ें हुई हैं RERA Act में वो ये है कि RERA Act के अंतर्गत builder को कारपेट एरिया डिफाइन करना पड़ता है, कारपेट एरिया ही बेचा जाएगा। सुपर एरिया या बाकी जो मिसलीडिंग चीज़ें होती है, जैसे कि आपको साइज़ फ्लैट का लिख के दे दिया तीन हज़ार स्क्वायर फुट सुपर एरिया, उस सुपर एरिया में आपको जो एक्चुअल एरिया मिलता है फ्लैट के अंदर वो 1200 1400 मिलता है और 3000 का पैसा आपसे ले लिया गया, तो वो चीज़ अब बच गई है। अब कारपेट एरिया ही उसमें बेचा जाएगा, उसको मेंशन किया जाएगा। अतः खरीदने वाले को ये पता है कि वो कितना एरिया खरीद रहा है। पहले ऐसा होता था कि खरीदने वाले को पता ही नहीं चलता था कि वो कितना एरिया खरीद। एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रावधान ये किया गया है कि builder को अपने द्वारा बनाए गए जो स्ट्रक्चर है उसकी पाँच साल की गारंटी देनी होती है और उसमें कोई भी स्ट्रक्चरल डिफेक्ट या कोई भी मैन्युफैक्चरिंग या कंस्ट्रक्शन का डिफेक्ट आता है तो उसके लिए वो जिम्मेवार माना जाएगा। ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत अच्छी शुरुआत है और इससे बहुत लोगों को फ़ायदा होगा। पाँच साल में ही सब कुछ दिखाई दे जाता है, समझ में आ जाता है, इसलिए ये पाँच साल का पीरियड जब लोग रहना शुरू करेंगे कंप्लीशन के बाद तब दिखाई दे जाएगा। एक अन्य बहुत ही महत्वपूर्ण प्रावधान ये किया गया है कि builder जो भी पैसा उस project की बुकिंग से लेगा लोगों से, जिनको फ्लैट बुक किए हैं, एडवांस जिनसे लेगा, उसका सेवेंटी परसेंट पैसा वो एक बैंक अकाउंट में रखेगा, जिस बैंक अकाउंट से वो पैसा तभी निकाल सकेगा जब उसके सीए और जब उसके इंजीनियर एक सर्टिफिकेट प्रोग्रेस के बारे में देंगे, कितना काम प्रोग्रेस हुआ है उसके बारे में जब वो प्रोजेक्ट रिपोर्ट पर साइन करेंगे और सर्टिफाई करेंगे कि ये 10 परसेंट प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया है, 15 परसेंट हो गया है, 20 परसेंट हो गया है, 60 प्रतिशत हो गया है, तो उसी अनुपात में वो पैसा निकाल सकेगा। अदरवाइज़ वो सारा पैसा एक साथ कभी भी नहीं निकाल सकता। ये बहुत ही महत्वपूर्ण कदम है क्योंकि जो पैसा आप दे रहे हैं वो builder के अकाउंट में जा तो रहा है, परंतु वो निकालने का हकदार नहीं है। जब वो कंस्ट्रक्शन, अगर मान लीजिए वो कंस्ट्रक्शन नहीं करता, जैसा कि पहले हुआ है कि बहुत सारे बिल्डर्स ने बहुत सपने दिखाए, लुभावने वादे किए, project को खूब ज़ोर शोर से लॉन्च किया, ज़मीन भी उनकी नहीं थी और पैसा जितना भी जमा हुआ उस पैसे को लेकर इधर उधर भाग गए या बहाने करते रहे या project नहीं टेक ऑफ हो पाया, तो वैसी हालत में पैसा builder से वसूलना बहुत ही मुश्किल हो जाता है कानूनी रूप से। इसलिए लोग परेशान होकर घूमते रहे, परंतु अब ऐसा नहीं है। Builder को वो सारा 70 परसेंट पैसा अकाउंट में रखना पड़ेगा और सर्टिफिकेट के बिना वो निकाल नहीं पाएगा। इस तरह से एक वॉच डॉग क्रिएट कर दिया गया है और अगर किसी को इस संबंध में कोई शिकायत करनी है, कुछ करनी है, तो हर स्टेट में RERA अथॉरिटी अपॉइंट हो गई है। वहाँ पर आप शिकायत करेंगे, जहाँ की सारी डिटेल उसकी मंगाई जाएगी, सामने लाया जाएगा, सुनवाई होगी और सुनवाई होने के बाद अगर builder के ख़िलाफ़ कोई गलती पाई जाती है तो उस पर एक्शन करने के आदेश दिए जाते हैं। पेनल्टी 10 परसेंट तक पेनल्टी लगाने का प्रावधान है और अगर वो लगातार ऐसे डिफ़ॉल्ट करता है तो उसको जेल भेजने का भी प्रावधान है। तो ये RERA Act में ये बहुत अच्छी शुरुआत की गई है और इसका हम सारे जो भी इन्वेस्टमेंट करने वाले लोग हैं, फ्लैट खरीदने वाले लोग हैं, प्रॉपर्टी खरीदने वाले लोग हैं, apartment खरीदने वाले लोग हैं, ड्वेलिंग यूनिट खरीद रहे हैं, प्लॉट खरीद रहे हैं। RERA कानून के अंतर्गत एक और बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ लाई गई है, वो ये लाई गई है कि builder अब एक तरफा एग्रीमेंट पर आपसे साइन नहीं करा सकता। जो भी एग्रीमेंट उनको साइन कराना है उसका एक फॉर्मेट प्रेस्क्राइब्ड है, उसमें क्या-क्या शब्द लिखेंगे, क्या-क्या चीज़ें वो लिखेंगे, क्या-क्या मैंडेट करेंगे, वो सब प्रेस्क्राइब्ड है, उसी पर वो साइन करा सकता। अगर builder लिखता है कि आपका फॉरफिट हो जाएगा पैसा और एक भी पैसा नहीं मिलेगा तो वो गलत माना जाता है और आप इसकी शिकायत कर सकते हैं। तो इस तरह से ये जो फ्लैट बायर एग्रीमेंट जिसको हम बोलते हैं, जो अलॉटमेंट लेटर है, जो आपका टाइटल डॉक्यूमेंट होता है, वो प्रिस्क्राइब हो जाने से बहुत सारे फ़ायदे हुए हैं और बहुत सारे प्रॉपर्टी खरीदने वालों के अधिकार बहुत अच्छे से सुरक्षित किए गए हैं। इस तरह से ये कानून हमें बहुत ही सुरक्षा देता है और जो लोग फ्लैट खरीद रहे हैं, apartment खरीद रहे हैं, उनके लिए ये एक कवच का काम करता है। और ऐसा देखा गया है अभी के हाल फिलहाल के स्टडीज़ में कि RERA के बाद से सभी builder अब बहुत संभल कर चल रहे हैं और RERA की प्रोसीडिंग्स जहां भी की जा रही हैं वहां builder डर कर, सहम कर सारी बातें समय से बताते हैं, सब क्लियर करते हैं। इसलिए RERA का कानून बहुत ही अच्छा माना गया है। हालांकि ये फुल प्रूफ अभी भी नहीं है, इसमें बहुत सारे लूप होल्स हैं, बहुत सारे झोल हैं, जिसके कारण मुंबई में, चेन्नई में, दिल्ली में RERA कानून आने के बावजूद भी और complaint लगने के बाद भी RERA project builder नहीं बना पा रहा है, प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं कर पा रहा है, कोई ना कोई कानूनी दाव पेच खेलते रहते हैं। तो इस तरह से लोगों को फ्लैट नहीं मिल पा रहा। लेकिन देखा जाए तो लॉन्ग टर्म में ये कानून हमें बहुत मदद करेगा और घर खरीदने वालों के interest की सुरक्षा भी करेगा और उनको हर तरह से सेफ गार्ड भी करेगा। इस बारे में कोई भी dispute के बारे में अगर आपको कुछ पूछना है तो कमेंट में लिखिए, हमारी टीम उसको इवेलुएट करती है, पढ़ती लिखती है, देखती है, समझती है और आपको जवाब भी देती है। सारी जानकारी आप कमेंट में दे दें, उससे फिर आगे उसके बारे में क्या कार्रवाई होनी है वो हमारी टीम आपको बता देती है।